लइका हो नमस्कार, मैं तुम्हार शिक्षिका खेमिन साहू। आज हमन पढ़बो कक्षा 8वीं विषय हिंदी पाठ 16 बरसात के पानी ले भूजल संग्रहण। लइका हो ए पाठ हा छत्तीसगढ़ी में लिखा है, तो चलो अब ये पाठ ला हमन हा पढ़थन। ये पाठ ला लेखक मंडल के द्वारा लिखे गए है, तो चलो ये पाठ से संबंधित थोकन परिचय ला देख लेथन। लइका हो तुमन जानत हो कि पानी के बिना कोनो भी प्राणी के काम ह नहीं चले। एकरे कारण कहे गे हे कि जल हे ता जीवन है। पानी ह तो ओतकेच के ओतके है, फिर एकर बौरैया दिन के दिन बढ़त जावत है। पानी ह कमती परे ला धर ले है। अब पानी के एक बूंद ला अकारत गवाना जीव जंतु ला विपत में फंसाना आए। पानी के बूंद बूंद ला सकेल के रखना जरूरी है। त लइका हो जैसे कहे गए है कि जल ह जीवन हरे कही के, है ना। जल के बिना तो कोनो जीव जंतु ह जिंदा नहीं रह सके और एकर उपयोग ला हमन बहुत अधिक करत हन। पानी ह धीरे धीरे कम तको हो जात है। त एमे बताए गए है कि अब पानी के एक एक बूंद ला हमला बचाना है, व्यर्थ नहीं गंवाना है, नहीं तो फिर पूरा जीव जंतु ला विपत्ति में फंसना पड़ सकथे। और पानी के एक एक बूंद ला अब इकट्ठा करना हमला जरूरी हवय। एमे कुछ कठिन शब्द आए हैं, जैसे बौरैया। बौरैया के अर्थ होथे उपयोग करने वाला। अकारत, अकारत के अर्थ होथे बिना कारण के या बेवजह। जैसे आप मन जानथव कि पानी के सकेलना ला जल संग्रहण कहे जाथे। जल संग्रहण बर कई ठन उदिम ये पाठ में बताए गए है, मतलब कई ठन उपाय ये पाठ में बताए गए हैं। अब धरती के भविष्य हा जल संग्रहण के उपाय ऊपर टिके हवय। धरती के बनावट हा कुछ ऐसे हवय कि ओमा कई परत के चट्टान हवय। कुछ हा पानी ला सोखने वाला है और कुछ भुरभुरी, त कुछ हा तो अतका ठोस है कि ओमा पानी ए पार ले ओ पार तको नहीं जा सके। और जब बरसात होथे ना तब बहुत अकन पानी हा बोहा के नदिया नरवा में चल देथे। फिर कुछ पानी धरती के भीतरी रिसथे घलो। ये ढंग ले रिसने वाला पानी वो चट्टान में समा जाथे, जेन हा पानी सोख लेथे और ओकर खाल्हे के ठोस चट्टान के पार नहीं जा सके। और जमीन के खाल्हे ले ये ढंग ले जमा होने वाला पानी हा भूजल आए, जेला हम कुआं खोद के या नलकूप लगा के पाथन। जमीन के खाल्हे यानी जमीन के नीचे में जमा होथे और वही पानी ला भूजल कहिथे, जेला हमन कुआं खोद के या नलकूप खोद के प्राप्त करथन। पाछू कुछ साल में हमर शहर और गांव के आबादी बहुत बढ़ गए हवय। एला आप मन तो जानबे करत हो और पेपर में तको पढ़त होहू अउ टीवी में तको देखत सुनत होहू, है ना। एकरे सेती पानी के मांग पूरा करे बर भूजल के उपयोग घलो बढ़ गे हे। बिजली के मिले के कारण शहर अउ गांव म बहुत ज़्यादा नलकूप लगे हे, जेकर ले भूजल निकाल के घरू उपयोग के संगे संग खेती किसानी अउ, अउ कल कारखाना म घलो ओकर उपयोग करे जात हे। त एमेर ये बताए गे हवय कि बिजली हा तो अब शहर अउ गांव दोनों जगह मिलते हवय, है ना, जेकर कारण बिजली के माध्यम से नलकूप के पानी ला निकाल के खेती खार म अउ कल कारखाना म एकर ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करे जावत हे। एकर नतीजा ये होइस कि बरसात के जतका पानी जमीन म रिसथे ओकर ले ज़्यादा पानी हम उपयोग करे बर बाहिर निकालत हन। अब ये कारण भूजल के भंडारण सतह ह दिन दिन खाल्हे होवत जात हे। एकर सेती कुआं नलकूप सुखावत हे, पानी हा खारा होवत हे अउ कई जगह हमर उपयोग के लायक नहीं रह गे हे। त लइका हो, एमे बताए गे हे कि एकर उपयोग तो हमन बहुत ज़्यादा करत हन, भूजल के जो पानी है ओकर उपयोग करत जात हन, जेकर कारण धरती के पानी हा नीचे होत जावत हे। तेकर सेती का होथे, आजकल कुआं सुखावत जात हे, नलकूप तको सुखावत जात हे अउ पानी के स्वाद हा खारा हो गे हे अउ कई जगह तो पानी हा उपयोग के लायक ही नहीं है। चलो देखथन कि पानी के स्तर कम होए के अउ का का कारण है। जंगल के बहुत अधिक कटाव आजकल होवत हे अउ गहन खेती तको होवत हे, मतलब बार बार खेती करे जात हे। एकर कारण का होथे कि जो बारह महीना नदिया अउ नरवा ह भरे रहय तेकर पानी ह कम होत जात हे अउ बढ़त आबादी के कारण जगह जगह पानी के कमी आज देखे जात हे। हम अपन शहर अउ बड़े गांव ला देखन त हमन पाबोन कि उहाँ एक के बाद एक के बाद नवा नवा घर बनत जावत हे अउ उहाँ के सड़क अउ नाली मन तको पक्का होत जात हे। एकर ले का होथे कि जिहाँ पक्का नाली बन गे, सड़क बन गे, त पानी जो बरसात के पानी है वो ह नीचे जमीन म नहीं रिस पावत हे, तेकर कारण पानी के स्तर ह कम होत जात हे अउ हमन ला पानी के कमी होवत जात हे। तरिया मन पटावत जात हे, सुखावत जात हे, मैदान ह सकला के छोटे होत जात हे अउ पेड़ पौधा मन तको कम होवत जात हे। अउ ये सब के परिणाम ये होथे कि शहर अउ बड़े गांव म बरसने वाला पानी जमीन म कम रिसथे अउ जमीन के सतह के ऊपर ले बही जाथे अउ जेकर कारण कई ठन अलहन तको आथे, विपत्ति तको आथे। खाल्हे डहर म बसे गरीब मन के बस्ती पानी म बूड़ जाथे, नाली मन टिप टिप ले भर के सड़क म बोहावन लगथे अउ पूरा शहर गंदगी ले भर जाथे। त जेन समय पानी गिरथे ना, ओ समय का का अलहन आथे, अब सब सड़क और नाली ह तो पक्का हो गए हे, तो पानी ला जमीन में रिसे के जगह च नहीं मिलत हे। वो पानी हा ऊपरे ऊपर भागथे और खाले डहार जे बस्ती मन में गरीब मन ह रहिथे ना, ओकर मन के घर में वो पानी ह भरा जाथे, काबर कि नाली ह तो टिप टिप ले भराथे, है ना। ओला रिसे के जगह ही नहीं मिलत हे पानी ला, और सड़क में बोहा के पूरा शहर में गंदगी ला फैला देथे। एमे एक ठन शब्द आए हे अलहन। अलहन के अर्थ होथे मुसीबत। और ये जो बरसात के पानी है ना, शहर में सिर्फ बर्बाद बस होथे, काबर कि वो पानी हा धरती में रिस ही नहीं पाथे। फोकटे फोकट बहने वाला पानी ला कुछ सरल उपाय करके जमीन के भीतर पहुंचाए जा सकथे। और ये ढंग ले सकलाए पानी ले भूजल के भंडार बढ़थे, कुआं और नलकूप मन मा पानी के आवक बढ़ जाथे। तो ये जो पानी हा फोकट के बोहात रहिथे, वो पानी ला जमीन के अंदर तक पहुंचाए बर कई सारा अभी उपाय करे गे हे, ताकि वो जल के भंडारण हो सके और कुआं नलकूप के पानी के आवक ह बढ़ जाए, ओकर स्तर ह बढ़ जाए, ताकि पानी के कमी ला कम करे जा सके। सूखा दिन यानी कि गर्मी के दिन में जब पानी के स्तर ह नीचे चल देथे, पानी के कमी होथे, ओ समय ये सकेले हुए पानी हमर काम आ सकथे। जैसे छत और छानी छप्पर में पड़ने वाला बरसात के पानी बोहा के अकारत चल देथे, है ना। और ये जो पानी है, छत और छानी से जो पानी ह गिरथे, वो का होथे, ऐसने व्यर्थ बोहा जाथे। पहली के जमाना में अंगना हा माटी के रहे, त छत के और छानी के पानी जब बरसात के पानी हा नीचे में गिरे त वो पानी सीधा कहाँ गिरे, धरती में। और धरती में धीरे धीरे वो पानी हरिस के अंदर भूतल में चल रहे। ये पानी ला सोख्ता गड्ढा पानी के सहज रूप में जमीन के भीतर पहुंचाए जा सकत हे। त आजकल ये पानी बोहा जात हे, एकरे सेती अब सोख्ता गड्ढा बना के एला जमीन के भीतर तक पहुंचाए के उपाय करे जा सकथे। कोनो जगह अगर तीर तकार में आसपास में कुआं है त ये पानी ला कुआं में तको भरे जा सकत हे। छोटे छत ऊपर छप्पर छानी के पानी ला नलकूप में डारे जा सकथे और फिर बनाए गए सोख्ता गड्ढा में डार के जमीन के भीतर पहुंचाए जा सकत हे। त जो सोख्ता गड्ढा बनाए जाथे ना लइका हो, वो पानी ला जमीन के भीतर तक ये माध्यम ले पहुंचाए जा सकथे। अब जैसे मकान, मकान में अंगना होथे ना, त ओकर वो अंगना, अंगना में गिरे हुए पानी ला खुला जमीन में बोहावत पानी ला घलो सोख्ता गड्ढा में डार के जमीन के भीतर तक पहुंचाए जा सकथे। आजकल देखत तको हो तुमन, कोई कोई जगह गड्ढा खोद के रखे जाथे, है ना।
अउ वो पानी, वो गड्ढा ला काबर बनाए जाथे? ताकि जो बरसात के पानी है वो ह जमीन के भीतर तक पहुंच सके। अब एक ठन ध्यान तको रखे लागी लइका हो, का ध्यान? कि जे पानी हा चिखला मिले होही, जब बारिश होथे ओ समय का होथे, चिखला तको हो जाथे ना, तब वो पानी हा जमीन के अंदर सीधा झन जाए। एला रोके बर सोख्ता गड्ढा में छन्ना बनाए के तको उपाय करे बर परही। अब एक ठन उपाय कर सकथन का कि छोटे बस्ती में दू चार घर ला मिला के एक ठन सोख्ता गड्ढा बनाए जा सकथे। और सोख्ता गड्ढा ये ढंग ले बनाए जाए कि बरसात के पानी छन के खाल्हे उतरे और जल सोखा या चट्टान के परत तक पहुंच जाए। तो ये सोख्ता गड्ढा कैसे बनाए पड़ही कि वो पानी हा छने और छन के वहां तक पहुंचे जहां तक एक ठन ऐसे चट्टान रहिथे जेन हा वो पानी ला सोख लेथे, वहां तक वो पानी हा पहुंच जाए। लइका हो एमे एक ठन संदेश तको छुपे है। काय संदेश छुपे है बताऊं? कि जब दू चार घर के मन हा मिल के एक ठन सोख्ता गड्ढा बनाही त आपसी प्यार तको बढ़ी, भाईचारा तको बढ़ी उकर मन में, है ना। नहीं तो का होथे गांव घर में कि तोर घर के पानी निकल के मोर दुआरी में आथे और तोर घर के पानी हा मोर दुआरी में आथे, एकर सेती लड़ाई झगड़ा तको हो जाथे। त एमे का होही कि लोगन मन हा एक दूसरे से मिल के रही। शहर में कई जगह ऐसे होथे कि नीचे वाला भाग, नीचे वाला भाग मतलब जहाँ पर पानी हा बह के सीधा वही जगह पहुंच जाथे, त जैसने बरसात होथे ना वैसने ही पानी हा वो खाले जगह में जाके भर जाथे। अब ये ढंग ले सकलाए पानी ला जमीन के भीतरी कैसे उतारे जाए? शहर और गांव में कई ठन ऐसे तरिया होथे जेन हा बेकार रहिथे, सूखा रहिथे और ओ हा सिर्फ बरसात के समय भरथे। एकर पानी ला घलो उही ढंग ले जमीन के भीतर पहुंचाए जा सकत हे। ए चित्र में दिखाए गए हे कि जो पानी हा इकट्ठा हो जाथे व्यर्थ में, है ना, शहर और गांव के पानी हा ओला कैसे करके जमीन तक पहुंचाया जाए। त केसिंग पाइप है एमे, एदे दिखत होही, और वो केसिंग पाइप ला नारियल के रस्सी से लपेटे गे हे और वो पाइप ला वो में वो गड्ढा में गड़ा दे गे हे। कहाँ तक गड़ाए गे हे? जहाँ तक वो जलधारी चट्टान, मतलब जे चट्टान हा पानी ला सोखथे, वहाँ तक वो पाइप ला गड़ाए गे हे, ताकि जो ऊपर के पानी है वो नीचे सतह तक जमीन में जाके रिस जाए। यही ढंग ले शहर और बड़े गांव में कई ठन सूखा और बेकार तरिया रहिथे जेन मन बरसात ले भर जाथे। तब पाछू चित्र में जौन हमन देखे हन ना, उही तरीका ले हमन यहू पानी ला नीचे भूतल तक पहुंचा सकते। एकर छोड़ के ये ढंग ले पानी सकलाए ले कुआं म पानी के आवक बढ़ जाही अउ ओमा साल भर पानी भरे रही। त ये जो तरीका हमन अपनाबो ना लइका हो, त ये तरीका ला अपनाए ले कुआं म साल भर पानी भरे रही। शहर अउ गांव म कई ठन अइसने छोटे नदी नरवा हावय जेमा सिर्फ बारिश होथे तिही समय पानी ह बोहाथे। अउ अइसने नदी नरवा के पाट म जमीन के भीतर पानी रोकने वाला बांध बना के पानी ओकरेच पाट भीतर घलो रोके जा सकत हे, है ना। जैसे कि बरसात के दिन म वो नदी नरवा म पानी भराइस अउ वो पानी ह सीधा बोहा जाथे, त ओला रोके बर बीच म पाट बना दिए जाए, ठीक है, ताकि सूखा के समय म, सूखा दिन म वो पानी के उपयोग करे जाए और वो पानी ह उही जगह भरे रहे। एकर ले का होही? एकर ले ये होही कि कुआं अउ नलकूप मन के पानी के आवक ह बढ़ जाही। सूखा दिन म अइसने नदी नरवा म झिरिया खोद के घलो पानी ले जा सकत हे। अब झिरिया खोद के पानी ले जा सकत हे मतलब त नदिया के तीर म गड्ढा खोदे जाथे अउ ओकर ले पानी निकलथे, त सबले पहली तो ओमा गंदा पानी निकलथे। अब वो गंदा पानी ला पहली फेंक देथे, ओकर बाद ओमे धीरे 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 करके साफ पानी झरत जाथे, मतलब निकलत जाथे ओमा ले। अब वो पानी ला हमन पिए बर, भोजन पकाए बर उपयोग कर सकथन। एकर छोड़ छोटे छोटे बांध बना के घलो अइसने नदी नरवा के पानी ला रोके जा सकत हे। ये ढंग ले कुछ महीना तक निस्तार बर पानी मिल सकही। तो छोटे छोटे जो बांध बनाए रहिबो उमे पानी ह भराए रही, त कुछ महीना तक गर्मी के मौसम में ओकर उपयोग हमन ह कर सकथन। एकर ले घलो पानी रिस के धरती के खाली पहुँची अउ कुआं नलकूप मन म पानी के आवक बढ़ी। त जे पानी ला हमन बांध बना के रोके रहिबो ना, उही पानी ह धरती के नीचे तक पहुँची रिस के, अउ बाद में यही ला हमन कुआं नलकूप मन में पानी के माध्यम से फिर से ओला निकाल सकते। त बरसात के पानी ला जमीन के भीतर म डार के भूजल के भंडार ला बढ़ाए के ये कुछ उपाय हवय, जेन ला अभी हमन ये पाठ म पढ़े हवन, है ना, कि कौन कौन सा तरीका से हमन भूजल के स्तर ला बढ़ा सकथन अउ एला अपना के कम खर्चा म पानी के कमी ला दूर कर सकथन। लइका हो, अभी हमन ये पाठ ला पढ़ेन अउ ये पाठ म हमन ला भूजल संग्रहण के मतलब भूमि के अंदर जल ला हम कैसे संग्रहित करके रख सकथन, ओकर स्तर ला कैसे बढ़ा सकथन, एकर बर कई सारा हमन ला एमे उपाय बताए गिस। अलग-अलग प्रकार के सोख्ता तको बनाए के हमन ला उपाय बताए गिस। त अब एकर से संबंधित कुछ प्रश्न तको हवय, त चलो जल्दी से देख लेथन। प्रश्न पहला है, भूजल काला कथे? धरती के भीतर म जे पानी ह जमा होथे उही ला भूजल कथे।
भूजल के भंडार काबर कम होवत जात हे? कौन बताही एकर उत्तर ला? हाँ गीतांजलि, बिल्कुल सही जवाब है। भूजल के भंडार हा एकर सेती कम होवत जात हे काबर कि एकर बउरैया बहुत ज़्यादा हो गए है, लेकिन पानी के स्तर जो है वो नीचे चला जावत हे। काबर? काबर कि एकर हमन हा संग्रहण नहीं कर पाथन, भंडारण नहीं कर पाथन, तेकर सेती पानी के स्तर हा कम हो जात हे। प्रश्न तीसरा है, बरसाती पानी के जमीन के भीतर कम रिसे के का का कारण है? एकर उत्तर ला कौन दिही? बिल्कुल सही जवाब है राजा। बरसात के पानी हा धरती अंदर एकर सेती नहीं रिस पात हे काबर कि नाली, सड़क, अंगना सबो जगह पक्का हो गए हे और वो पानी जो है ऊपर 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 भाग जात हे, जेकर कारण धरती में पानी हा नहीं रिस पावत हे। लइका हो, अभी हमन प्रश्न उत्तर देख डरेन, तो चलो अब जल्दी से अपन कॉपी पुस्तक ला निकालो। मैं तुमन ला घर बर एक ठन बूता देवत हूँ, जल्दी से प्रश्न लिख लो। प्रश्न हावय, गांव के नदिया, तरिया और बोरिंग के पानी ला प्रदूषित होए ले बचाए के उपाय लिखो। लइका हो, तुमन ये प्रश्न के उत्तर बर अपन माता पिता, अपन दीदी भैया के तको सहयोग ले सकथव। लइका हो, अब एकरे साथ ये पाठ हा समाप्त होइस और अब हमन अगले नया पाठ में नया जानकारी के साथ फिर से मिलबो। धन्यवाद।